Hi traders, this is Guru here. So once again welcome back to our channel CPR Price Action Trading CPR by Guru. So आज इस सेशन में डिस्कस करेंगे कि मैंने अपना ओपनिंग ट्रेड कैसे प्लान किया। तो अगर मैं आपको अपना ट्रेड दिखाऊं तो मैंने जो ओपनिंग ट्रेड लिया था वो BankNifty के कॉल साइड में ट्रेड लिया। तो ये सेम चीज़ मैंने अपने Telegram ग्रुप में भी इंटीमेट किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्लस मैंने अपना जो जो ट्रेड लिया वो भी डिस्प्ले किया और जो मैंने चार्ट के ऊपर जो मेरी मार्किंग थी वो भी मैंने डिस्प्ले करी। अभी चलिए इस ट्रेड के पीछे का आपको लॉजिक दिखाता हूँ कि ये मेरे इस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या था। देखिए, कहीं ना कहीं आज मार्केट गैप अप हुआ तो आ, सब लोग यहाँ पे पुट एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन मैंने पुट का ट्रेड छोड़ के कॉल का ट्रेड क्यों लिया? ऐसा क्या मेरे पास कन्विक्शन था कि कॉल का ट्रेड मुझे लेना ज़्यादा प्रेफरेबल लगा। पहली चीज़ आप देखिए, चार्ट के ऊपर आप अगर ध्यान से देखें तो ये आपका 920 मूविंग एवरेज है। तो कहीं ना कहीं BankNifty अगर गैप अप हुआ तो कहीं ना कहीं सपोर्ट कहाँ पे लेगा, 920 के ऊपर लेगा। तो मैंने क्या किया, वही चीज़ का अपॉर्चुनिटी उठाया, क्योंकि ये कल का क्लोजिंग भी है यहीं कहीं और प्लस आपका 920 भी है। तो यहाँ पे जैसे ही स्पॉट ने 920 के ऊपर सपोर्ट लिया, आप यहाँ पे कॉल ऑप्शन में भी देखिए, कॉल ऑप्शन भी क्या कर रहा है, कल अपने क्लोजिंग के पास एक तो सपोर्ट ले रहा है, प्लस आपका 920 है। सेम एज it is आप पुट ऑप्शन देखिए तो पुट ऑप्शन क्या कर रहा है, 920 से रिजेक्शन ले रहा है। तो कहीं ना कहीं यही मेरा रीज़न था पुट कॉल ऑप्शन लेने का बजाय मैंने पुट ऑप्शन में ट्रेड करने का। अभी मैं चार्ट को आपको एक मिनट पे करके दिखाता हूँ। सेम राइट हैंड साइड पे आप कॉल ऑप्शन का चार्ट देख रहे हैं और लेफ्ट हैंड साइड पे पुट ऑप्शन का था। तो अभी मैं पुट चार्ट भी आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है, तो मैं इसको बड़े ध्यान से वेट कर रहा था कि कहीं मैं बेसिकली पहले पाँच मिनट वेट करता हूँ। कभी भी मैं मार्केट में डायरेक्टली ट्रेड नहीं प्लान करता कि हाँ अगर मुझे शॉर्ट शॉर्ट हो तो मैं ओपनिंग में नाइन फिफ्टीन नाइन सिक्सटीन पे भी ट्रेड प्लान कर लेता हूँ। लेकिन जैसे आज गैप अप हुआ तो मैं कहीं ना कहीं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि मार्केट कहीं ना कहीं सपोर्ट लेगा, तो इसलिए मैंने वेट किया। सो, जैसे ही इस ऑप्शन ने यहाँ पे देखिए मैं मैंने कहाँ पे एंट्री लिया, मैंने इस लगभग नौ इक्कीस की कैंडल में एंट्री लिया। जब मैंने नौ इक्कीस के कैंडल ने जब इसने डोजी ने इसका हाई निकाला और क्लोजिंग के ऊपर ट्रेड करना शुरू किया तो मैंने यहाँ कहाँ पे इसका एंट्री किया और मेरा टारगेट था डी हाई। डी हाई का टारगेट मैंने प्लान किया था, लेकिन कहीं ना कहीं मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये थोड़ा मतलब कि सस्ता प्रीमियम है, लगभग तीन सौ साठ रुपये का प्रीमियम, तो काइंड ऑफ ये इसमें इतना मोमेंटम नहीं आएगा, तो इसलिए मैंने कम क्वांटिटी में प्लान किया। अगर यही थोड़ा इन द मनी में होता तो मैं इसको और अच्छी क्वांटिटी से प्लान करता। तो मेरा मेरा जो टारगेट था वो कहीं ना कहीं 460 का था, लेकिन मैंने 460 की बजाय मैंने 450 का टारगेट लगाया। आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मेरा जो अगर आपको मैं ऑर्डर्स दिखाता हूँ, सॉरी चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो ये जो है मेरा ऑर्डर बुक है। तो ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने 370 पे बाई ऑर्डर इनिशिएट किया और ये जो कहीं ना कहीं जो सेल ऑर्डर था ये मेरा लिमिट ऑर्डर था, यानी कि टारगेट मैंने पहले से लिमिट ऑर्डर के रूप में लगा रखा था। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सस्ता प्रीमियम होने की वजह से जो मैंने टारगेट को कम प्लान किया। अगर यही थोड़ा और डीप इन the money में होता तो इसमें मुझे अच्छा और मूवमेंट लगभग सौ डेढ़ सौ पॉइंट का मूवमेंट मिलता।
तो जहाँ पे मुझे लगभग आप बोल सकते हैं कि मुझे 85 पॉइंट्स का मूवमेंट मिला। तो ऑल दो डायरेक्शन मैटर करती है। देखिए सब लोग यहाँ पे सुबह सुबह पुट सोच रहे थे, लेकिन मैंने मार्केट में कॉल का ट्रेड इनिशिएट किया, ठीक है। तो देखिए आप देखिए पुट कंटिन्यूसली सुबह से 920 के नीचे ट्रेड करा, तो इसलिए कहीं ना कहीं ये भी रीज़न था कि पुट कल से ही 920 के नीचे ट्रेड करा। जब तक पुट 920 के ऊपर ट्रेड नहीं करेगा 5 मिनट के टाइम फ्रेम में, तब तक पुट का ट्रेड नहीं बनेगा। एक कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में ये भी चल रहा था। फिर दूसरी चीज़, स्पॉट चार्ट आपका 920 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, प्लस आपका ऑप्शन नाइन, कॉल ऑप्शन 920 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो then why I should look for a put trade. तो इसीलिए जो मैंने थोड़ा सोच समझ के प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करके जो मैंने पहला ट्रेड इनिशिएट किया, मैंने कॉल साइड इनिशिएट किया, जिसमें मुझे लगभग साढ़े तीन हज़ार का प्रॉफिट हुआ। तो इस तरीके से मैंने अपना मॉर्निंग ट्रेड इनिशिएट किया। सो सिंपल था, कहीं ना कहीं मेरा व्यू बुलिश था, तो इसलिए मैंने morning trade call side plan किया। और आप देखिए मेरा व्यू भी सही था। आप देखिए मार्केट ने स्पाइक दिया, लेकिन फिर से देखिए 920 के ऊपर ट्रेड, तो मतलब कि ओवरऑल जो आज देखा जाए इंट्राडे अभी तक का जो 11 बजे तक का जो मार्केट नहीं इसमें जो ट्रेंड है वो कहीं ना कहीं बुलिश बोल सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए और शेयर करिए। आपको उम्मीद करता हूँ कि समझ में आएगा कि कैसे आप लाइव मार्केट में सही डायरेक्शन में ट्रेड करके अपना प्लान बना सकते हैं और पैसा बना सकते हैं। चलिए मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद।